मोधी सरकार ने हाल ही में जम्मु कश्मीर में धारा 370 को खत्म करने का रास्ता साफ कर दिया है सरकार के इस फैसले के साथ ही देश में एक तरफ जहां खुशी की लहर है वहीं दूसरी तरफ कई लोग नाराज भी है वहीं अब लीजिये बॉलिवोड के फेमस डिरेक्टर अनुराग कश्यप ने कश्मीर पर सरकार के फैसले के बाद प्रधार मंत्री नरेंद्र मोधी का नाम लिए बिना ही उन पर निशाना साधा है अनुराग ने कश्मीर पर फैसले को लेकर खुद के कंफ्यूज होने की स्थिती भी जाहिर की है बतादे कि अनुराग ने कश्मीर को लेकर बाक टू बाक तीन ट्वीट्स की है अनुराग ने ट्वीट कर लिखा पता है डराने वाली बात क्या है? ये की एक आदमी सोचता है की 120 करोड़ लोगों के लाप के लिए क्या बहतर है? उसे मालूम है उसे अपनी शक्ति का इस्तिमाल करने की एक्सिस है वही अनुराग ने अपने दूसरे ट्वीट में लिखा आर्टिकल 370 या 35A के बारे में ज्यादा नहीं कह सकता इसका implication, history या facts मैं अभी भी समझा नहीं हूँ कभी लगता है जाना चाहिए था, कभी लगता है क्यों गया? ना मैं कश्मीरी मुसल्मान हूँ, ना कश्मीरी पंडित मेरा कश्मीरी दोस्त कहता है कि कश्मीर की कहानी रोशो मौन की तरह है वहीं अनुराग में अपने तीसरे ट्वीट में लिखा कई पहलू है कश्मीर के, सभी सही है और सभी गलत बस इतना जानता हूँ कि जिस तरीके से ये सब हुआ, सही नहीं था तो देखा अपने, अनुराग ने सीधे तोर पर मोदी पर अपनी भडास निकाली है भले अनुराग ने मोदी के फैसले पर नाराजगी जताई हो लेकिन बॉलेवोट का एक बड़ा तब का सरकार के फैसले पर खुशी जाहिद कर रहा है जब नवी जिसाइब पर ने सब्यापति महोदे जम्मू कस्मी के लिए जो कुछ की चर्चा के लिए हो विसाब के लेता को और समूच की चाहिए और चताधारी पार्टी के लोगे आप आप बार चर्चा की जब पर मैं तयार हूँ सब चीजों का मैं जवाब देने के लिए तयार हूँ और डिटेल आप जब नहीं नहीं जवाब देने के लिए तयार हूँ वगर मैं जो नो दिस्प्राइब बार्टी जिस गुलाब नभी जी मुझे सुनिये लौत बोस आप देन बार्टी जी युट युट टो इपल्डूमब के लिए वे घ्रटी तो ऑप गजाब देने का लुएविजव फ्रिट्व प्लूमुट युट पूंट प्लूम प्लूट करों जब दर दिसा प्लूमुट ज भार्टी every day it's not happening please you can't speak without my permission Shri Madhusudan, Mr. Ji आप वरिस्टा है, प्रुपे आप बाइट जाए आप बाइट जाए पुनिया जी बाइट जाए what is the rule sir, point of order everything will come for discussion everything will come for discussion what can I do these are all friends sir, my point of order is on rule 69 sir, rule 69 allows the chairman to use his discretionary power to introduce a bill on the same day without circulating it without members reading it it allows you the power, sir it allows you the power, I have no quibble on that sir, my simple point is sir, but the rest of the 69, 1, 2, 3, 4 and the first four lines, sir on that I appeal to you, sir to please, when these bills are circulated, please allow us the time to read these bills to understand these bills for example, this is a good bill but when we are not given the time sir, I appeal to you you have the power to circumvent all but we feel deprived I got your point I got your point there is a there is a reason I do admit that members need time to read it so even after the minister introduced the bill the members will be given an opportunity to give amendments up to 1230 today any member on any bill they can give amendments then there will be also time available to you even to study also before you speak that arrangement has been made and I am saying it of sherry it will go on record members can once the bill is introduced members can move amendments and also start applying their mind because we have only two days left so we have to understand the importance after written a borough he is capable I heard him and also I have taken it positively so it is not RNG it is not only that bill there are two, three one, two bills and one resolution also once they come before you then you start reacting on that oh Mr. oh Mr. oh Mr. you are the leader of the opposition you are aware of the rules you raise the relevant point it is important तो जो जो, तो जो रहाए हम, आप उती तो रहां कोपड होगा, बैसे हैं चेकर ओजा प्राइब कोपड़ा है, और उस लिए जो में पहुते हैं पोटे हैं लिए ल गपकोडू है कि में अगरे दोपा जो रहे हैं लिए इभुडरी प्रफिया है सब्सक्राइब सब्सक्राइब जो रिवाइज अपना बीजनेस का लिष्ट है उसके अंदर आपने मुझे व्योस्ता दी है कि मैं दो संकल्प और एक बील जो प्रिंटेट बीजनेस के अलावे मैं प्रस्तूत करूँ गा इस पर डिटेल से चर्चा करेंगे और उसके बाद में मैं जबाब भी दूँगा और चारो पर एक के बाद एक करकर डिविजन करना है तो डिविजन मगर मुझे भरोसा है कि चा करकर वोटिंग करेंगे मान्य गुलाम नभी आजाद जी ने जो कहा कि कस्मिर की आज की जो स्थिती है उस पर चर्चा करनी चाहिए मैं उनसे एक ही निवेदन करना चाहता हूं कि चारो दो संकल्प और दो बिल जो लेकर आए हैं वो कस्मीर इस्यूपर ही है उस पर आप अ और मिनिस्टर प्रेस महोदय मैं संकल प्रस्तूर करता हूं कि ये सदन अनुछे 373 के अंतरगत भारत के राष्ट्रपती द्वारा जारी की जने वली निम्नन रिखित अधिस उतनाओ की सिपारीश करता है संवीधान के अनुछे 373 के अंतरगत भारत के संवीधान के अनुछे 371 के साथ पठी अनुछे 370 के खण 3 द्वारा परदत सक्तियों का प्रयोक करते हूए राष्ट्रपती संसत की सिफारिश पर ये गोशना करते हैं कि ये दिनांग जिस दिन भारत के राष्ट्रपती द्वारा इस गोशना पर अस्तक्सर किये जाएंगे और इस सरकारी इसे सरकारी ग्याजेट में प्रकासित किया जाएगा उस दिन से अनुछे तिन्सो सटर के सभी खन लागू नहीं होंगे सिवाए खन तेट के नामत करता दमिफार पढ़ा जाएगा समिधान के समय समय पर संसोदि एगर बिना संसोदे महोग के ये पोगय नियां पत्वकित्विस की यूनिय दस्ताुए के भूबाग में कानुन के प्रवर्तन अथ्वा कोई अन्य लिखी संदी अथ्वा संजो दे जैसे अनुच्छे प्रिकल्पी ठोग अन्यखा ना हो मान्य सभापति मौदय मैं संकल्प प्रस्टू करता हूं कि ये सभा भारत के राष्ट्रपती की दिनांग 19 डिसेंबर 2019 की उद्धुष्णा के अनुरुप जमू और कास्ति की राज्य की विगाई सक्तियाई सदन्य निमिकों ने जम्मू और कास्ति की दिए तो रजार प्रस्टू को भीपार करें और इसके व्यक्त करें महादाए मैं प्रस्टाव करता हूं कि जम्मू और कास्ति कुनगजन गुदेव 2019 को इनस्टापिक करने की अनुमती दिए जाए महादाए मैं प्रस्टाव करता हूं कि जम्मू और कास्ति कुनगजन अधिनियंग 2004 को इनस्टापिक करने की पर्वीशन दिए जाए झाल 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 झाल